हेलो दोस्तों, तो आज हम बात करेंगे mnemonics to remember beta blocker drugs. तो इसमें सबसे पहले हम देख लेंगे नॉन सेलेक्टिव beta blockers. इसको याद रखने के लिए मैंने एक mnemonic बनाई है जो कि है लाकासा टी पापेल। आपने एक फेमस सीरीज़ देखी होगी मनी हाइस्ट, उसी का नाम है लाकासा डी पापेल। मैंने मैंने उसको डी को हटा के टी लगा दिया, आपको यही याद रखना है। तो सीरीज़ का नाम है मनी हाइस्ट लाकासा डी पापेल, उसी से आपको ये mnemonic याद रखनी है। इसमें लाका का मतलब हो जाएगा लेबेटालॉल और कार्वेडिलॉल, ये विथ अल्फ़ा ब्लॉकिंग प्रॉपर्टी वाले जो drugs हैं, ये दोनों, ये दोनों drugs ये हो जाएंगे लाका। और इसमें ऐसे का मतलब हो जाएगा सोटालॉल, और टी आई का हो जाएगा टीमोलॉल, और पापेल में पा का हो जाएगा प्रोप्रेनो प्रोप्रेनोलॉल, ठीक है। और पी ई एल को हम बोल देंगे पिंडोलॉल, ठीक है। तो ये हो जाएगा लाका हो जाएगा आपका विद अल्फ़ा ब्लॉकिंग प्रॉपर्टी वाला ग्रुप, और ये तीनों हो जाएंगे विदाउट आईएसए वाला ग्रुप, और पिंडोलॉल हो जाएगा विथ आईएसए वाले ग्रुप। ओके, इसके बाद हम आते हैं cardio-selective beta blocker पे, that is beta one blockers. तो इसको याद रखने के लिए एक सिंपल सा और एक बढ़िया सा mnemonic है जो कि है आपके हॉस्टल के लैंग्वेज में। ये एक हॉस्टल की एक लैंग्वेज है, उसके उसके ऊपर ये mnemonic है जो कि है माँ बेन बीसी। तो इसको याद रखने के लिए सिंपल सा mnemonic है। तो ये ये हो जाएगा ये ऊपर का ये तीनों drug M A A, B E N का हो जाएगा ये बी और ये ई और एन फॉर नेबिवोलॉल, और बी सी का हो जाएगा ये दोनों drugs. तो एक सिंपल सा mnemonic है माँ बेन और ये बी और सी। तो हॉस्टल के लैंग्वेज में ये mnemonic आपका हो जाएगा, ठीक है। तो इसके बाद हम देखते हैं कि के डी त्रिपाठी में एक और classification दिया हुआ है beta blockers का, जो कि है जनरेशन वाइज। तो इसको भी याद रखने के लिए हम बहुत ही सिंपल है इसको याद रखना। अगर आपको ये ऊपर वाली classification याद है तो आपको ये वाली classification भी आसानी से याद हो जाएगी। देखते हैं कैसे याद, कैसे इसको याद करना। तो सबसे पहले है अपना फर्स्ट जनरेशन वाले drugs विदाउट आईएसए और विथ आईएसए वाले दोनों drugs, इसमें दोनों क्लास के drugs इसमें आ जाएंगे फर्स्ट जनरेशन में। उसके बाद विथ अल्फ़ा ब्लॉकिंग प्रॉपर्टी वाले ये दोनों ड्रग और drugs और ये बी सी एन, ये ये पांचों drugs आ जाएंगे आपके थर्ड जनरेशन वाले drugs में।
ये ये पांचों drugs. फिर जो बच जाएंगे ये drugs, ये आ जाएंगे आपके सेकंड जनरेशन में। तो इस तरह से हम इसको याद रख सकते हैं, जो जनरेशन वाइज Classification दिया हुआ है उसको भी। ठीक है, तो इस वीडियो में बस इतना ही। और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हमारे चैनल को तो अभी तुरंत सब्सक्राइब करें और आगे आने वाली ऐसी बेहतरीन वीडियो के लिए बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आपको आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और हमारी mnemonics आपको कैसे लगी ये च-, ये बताने के लिए आप कमेंट करें, कमेंट में आप बताएं, अपना फीडबैक दें, और या फिर अच्छी लगी तो बताएं, ख़राब लगी तब भी बताएं, ताकि हम इस पर और इम्प्रूव कर सकें। और वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना ना भूलें। Thank you.